पत्र के लिए धन्यवाद। कार्यक्रम के सभी श्रोताओं को ध्वनि मित्र पाण्डुरंग पुराणिक का नमस्कार और अरुण पांडे जी आपको भी नमस्कार।
श्रोताओं को अरुण पांडे का नमस्कार और पांडुरंग जी आपको भी नमस्कार। और आज श्रोताओं देखते ही देखते सन 2023 हमारे सामने आ गया और यही वो अवसर है पांडुरंग जी जो हम तमाम श्रोताओं को नए साल की बहुत सारी शुभकामनाएं दे रहे हैं पत्र के लिए धन्यवाद कार्यक्रम के जरिए।
हम्म। तो हमारी ओर से भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका नया साल अच्छा बीते।
और उम्मीद करते हैं श्रोताओं की जिस तरह से तमाम कार्यक्रमों में आपकी सहभागिता पिछले साल बनी रही वो निरंतर इस साल और आने वाले वर्षों में भी इसी प्रकार से सक्रियता बनी रहेगी। दरअसल हम सभी ये प्रयास करते हैं कि आपके लिए अच्छे से अच्छे रोचक, उपयोगी और मनोरंजक कार्यक्रम लेकर के आएं और आपकी जब प्रतिक्रियाएं आती हैं तो हमारा उत्साह वर्धन होता है और ये प्रयास हम आपसे वादा करते हैं कि इस साल भी जारी रहेगा और आपसे भी हम वादा चाहते हैं कि आप इसी प्रकार से, वो चाहे व्हाट्सएप पर आधारित कार्यक्रम हो या फोन इन कार्यक्रम हो या खतों पर कार्यक्रम हो या मेल के कार्यक्रम हो, आप अपनी सहभागिता सुनिश्चित करें और हमारे साथ साथ मिल करके आइए हम कार्यक्रमों को और बेहतर बनाएं और अपने नए साल को भी। तो एक बार फिर से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं सन 2023 की।
अरुण जी, सबसे पहला जो मेल आया है उसे भेजा है पटेल नगर मुगलसराय से सुनील कुमार सिंह ने।
जी। हम्म।
ये लिखते हैं, लोक संगीत कार्यक्रम मुझे बहुत अच्छा लगता है। पाँच दिसंबर को दोपहर बारह बजकर तीस मिनट पर रंजना राय के गाए कन्यादान लचारी और विदेसिया गीत, छह दिसंबर को राम अवध राम और साथियों के गाए कहरवा, निर्गुण और खेमटा, सात दिसंबर को बुल्लू यादव और साथियों द्वारा प्रस्तुत दादरा, पूर्वी और झूमर, यह हमें बहुत पसंद आए। लोक संगीत अपनी माटी और अपनी बोली का एक सुमधुर कार्यक्रम है जिसमें इन सभी कलाकारों ने अपनी मीठी आवाज में संगीत को बिखेरा, जो हमें बहुत भाया।
बिल्कुल, हमारे जो क्षेत्र की जो लोक भाषा है, लोकगीत, लोक संस्कृति है, वो इन लोकगीतों में जाहिर होती है। और तमाम ये जो लोकगीत हैं कलाकारों के, बुल्लू यादव हों या फिर रंजना हों, इनके आपके गाए लोकगीत आपको पसंद आए। हम बहुत बहुत शुक्रिया आपको कह रहे हैं कि आपने इन कार्यक्रमों को इतनी तल्लीनता से सुना और इन कलाकारों की हौसला अफजाई की।
ये आगे लिखते हैं कि पाँच दिसंबर को दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर रोज की तरह सुगम संगीत प्रसारित हो रहा था, मैंने सुना। पाँच दिसंबर को चारुलता मुखर्जी ने कबीरदास की रचनाएं प्रस्तुत की थीं। छह दिसंबर को डॉक्टर संगीता पंडित ने मीराबाई की भक्ति रचनाएं सुनाई।
जी।
सात दिसंबर को इसी कार्यक्रम में हरप्रीत जी द्वारा कबीर दास की जो भक्ति रचनाएं पेश की गई थीं वो भी अच्छी थीं। सात दिसंबर को ही रात आठ बजे सुगम संगीत में विजय कपूर द्वारा गाए हुए गीत बहुत शानदार थे। इन सब कलाकारों की अच्छी प्रस्तुति के लिए शानदार बधाई।
तो आपकी बधाई इन कलाकारों तक पहुंच रही है और बहुत अच्छा लगता है सुनील जी जब आप इस तरह से सिलसिलेवार और जैसे आपने एक पैराग्राफ में लोकगीतों की चर्चा की और दूसरे पैराग्राफ में सुगम संगीत कार्यक्रम की चर्चा की, और इस तरह से जब मेल आते हैं तो हमें भी कार्यक्रम में ऐसे मेल को शामिल करने में सहूलियत होती है और साथ ही साथ इस अभी ये भी स्मरण हुआ है कि आप ही वो हैं, आप जैसे इक्का दुक्का ही श्रोता हैं जो कि हमारे कहने पर व्हाट्सएप पर आधारित जो कार्यक्रम होता है उसमें एक बार ही फरमाइश भेजते हैं एक फिल्म के लिए।
जी।
वरन बहुत सारे जो श्रोता हैं पांडुरंग जी वो बार बार हर गाने में और कहने के बाद भी अपना ही नाम एक बार शॉर्ट फॉर्म में एक बार पूरे नाम के साथ भेजते हैं। वो हम लोग भी समझते हैं, लेकिन कोशिश हमारी होती है कि किसी श्रोता को निराशा न हाथ लगे। लेकिन आप में से ही कई एक श्रोता हैं जो ये कहते हैं कि विज्ञापन अधिक हो जाते हैं या फिर कई बार हम गीतों के चलने के साथ साथ नाम पढ़ते हैं, तो ये चीज़ें कम हो सकती हैं अगर आप थोड़ा सा जिस तरह से सुनील सिंह जी इस बात का ख्याल रखते हैं वैसा बाकी श्रोता भी रखेंगे तो गाने और जो नाम है उनका तालमेल संतुलित रहेगा।
अरुण जी, हमें लगता है कि जो बातें आपने कही हैं श्रोता नए नए साल में उन बातों का ध्यान रखेंगे।
जी। जी बिल्कुल, ये नया साल है और यही वो मौका है कि हम कुछ न कुछ नया करने की और अपने को ठीक करने, सुधारने और कुछ नए ऊर्जा के साथ फिर से लगते हैं। तो उन श्रोताओं से जो खासतौर से जैसे इस मेल आईडी पर भी कई लोग फरमाइशी हमें गानों की फरमाइश भेजते हैं तो उनसे कहें कि वो फरमाइशी गीत एक्सप्रेस कार्यक्रम की जो मेल आईडी है उस पर फरमाइशें किया करें।
जी।
और व्हाट्सएप के कार्यक्रम में जैसा अभी चर्चा अभी चल रही थी कि सिर्फ एक बार एक गाने के लिए फरमाइश करें। हम भी नहीं चाहते कि आपको गीत में व्यवधान आए। जैसा आपने देखा भी होगा कि जब हम लोग पत्रों पर या मेल के कार्यक्रम करते हैं तो हम लोग पूरा गाना शुरू से अंत तक बजाते हैं और तब नाम आपको बताते हैं।
जी।
तो इन बातों का अगर ख्याल रखेंगे तो हमारे कार्यक्रम आपके लिए इस साल और बेहतर हो सकेंगे।
इनके मेल में एक बात और लिखी है।
जी।
आठ दिसंबर को शाम सात बजकर तीस मिनट पर काव्य गोष्ठी प्रसारित हुई थी, जिसमें कवि थे शुभम श्रीवास्तव, गणेश शंकर श्रीवास्तव और नवल किशोर गुप्ता।
हम्म। जी।
इन इसमें प्रतिभागी कवियों ने एक से बढ़कर एक रच, रचनाएं प्रस्तुत की और कुछ रचनाएं तो अभी भी मेरे जहन में बनी हुई हैं, जैसे काशी तमिल संगमम, सच की थाली, प्यार की पतंगें और दिसंबर का महीना। वैसे किसी एक कवि और किसी एक रचना की तारीफ नहीं की जा सकती है। सभी कवि और उनकी रचनाएं एक से बढ़कर एक थी। आ, सभी कवियों को, प्रस्तुतकर्ताओं को बधाई।
तो आपकी बधाई इन तमाम कवियों तक पहुंच रही। साहित्य का काम ही है सुनील जी की समाज को दिशा देना और समाज का दर्पण हम साहित्य को कहते हैं। तो जो कुछ भी इस तरह की गतिविधियां होती हैं, मौसम होते हैं, समसामयिक रचनाएं हमारा स्वरबेला कार्यक्रम में प्रसारित करने का ये प्रयास होता है। तो आपको इन तमाम कवियों की रचनाएं पसंद आई, आपकी बधाई उन तक पहुंच रही है और कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता तक भी आपकी बधाई इस कार्यक्रम के जरिए पहुंच रही है। इसी प्रकार आप मेल भविष्य में भी लिखेंगे और हमें उन्हें शामिल करके बहुत ही प्रसन्नता होगी। शुक्रिया हम आपको इस मेल के लिए कह रहे हैं।
आ, ईदगाह रामनगर से सोनू अंसारी, हबीब अंसारी, लंबे बाबू खान और इनके साथियों ने ये मेल भेजा है।
जी।
इन्होंने एक बार फिर लिखा है कि आप लोग जो फरमाइशी कार्यक्रम शनिवार और रविवार को 12 बजे से करते हैं, क्या आप उसे 11 से 12 बजे तक नहीं प्रसारित कर सकते?
इसमें एक स्वराज वाली जो बात है वो स्वराज आजकल आ रहा है ग्यारह बजे से बारह बजे तक शनिवार को, इस कारण से। और बाकी दिनों में तो आप जैसा समझते हैं कि कहकशां कार्यक्रम है, और रविवार को ये होता है कि ग्यारह बजे बालसंग कार्यक्रम है जो कि वर्षों से उस समय आ रहा है और बच्चे इस कार्यक्रम को बहुत ही तल्लीनता से ध्यान से सुनते हैं। तो कार्यक्रमों में फिलहाल ये वाला जो बदलाव है वो अभी निकट भविष्य में स्थिति बनी तो हम लोग इस पर जरूर विचार करेंगे, लेकिन जब तक ये स्वराज धारावाहिक चल रहा है ऐसे परिवर्तन की गुंजाइश नहीं दिखती है।
अगला मेल आया है जमानिया गाजीपुर से।
जी।
इसे भेजने वाले हैं सुरेश जायसवाल, उर्मिला जायसवाल, दीपक और स्वाति जायसवाल।
जी।
ये लिखते हैं कि पाँच दिसंबर को जो गुड मॉर्निंग बनारस पेश किया गया था वो कार्यक्रम हमें बेहद पसंद आया। उसी दिन 11 बजे सना ने ही कहकशां प्रोग्राम पेश किया था जो दिल को छू गया। हमारी ओर से बहुत बहुत बधाई। एक ही कलाकार कार्यक्रम में इन्होंने ही राजू श्रीवास्तव पर आधारित कार्यक्रम पेश किया था जो बेहद पसंद आया।
तो आपकी बधाई पहुंच रही है सना जी तक और आपको ये कार्यक्रम उनके पसंद आते हैं, ये बहुत ही उन्हें इससे प्रोत्साहन और प्रेरणा मिलेगी।
पाँच दिसंबर को माला ने जो ईमेल पर आधारित फरमाइशी गीत एक्सप्रेस कार्यक्रम पेश किया था वो भी हमें बहुत पसंद आया। आठ दिसंबर को अंजू तिवारी ने फरमाइशी गीत एक्सप्रेस पेश किया था, गाने भी अच्छे थे। नौ दिसंबर को हम लोगों के अजीज और आकाशवाणी वाराणसी के सबसे प्रिय मधुर आवाज के धनी अरुण भैया द्वारा व्हाट्सएप पर आधारित फरमाइशी गीत एक्सप्रेस कार्यक्रम पेश किया गया था जो दिल को छू गया। अच्छी प्रस्तुति के लिए हमारी ओर से अरुण जी को बधाई। नौ
तो बहुत बहुत शुक्रिया हम आपको करें सुरेश जी। ख़ासतौर से ये कहें कि थोड़ा सा फरमाइशों में इस बात का ध्यान रखना है कि हम लोग कोशिश करते हैं, ख़ासतौर से आप जैसे जो कई दशक से हमारे कार्यक्रमों को सुन रहे हैं और आप खुद जानते होंगे कि इवन हमारे आने से पहले से आप केंद्र से जुड़े हुए हैं, तो थोड़ा सा हमें अपनी वरिष्ठता का और उसकी गरिमा का ख्याल रखते हुए इस बात को ध्यान देना है कि हम हर श्रोता को स्थान दे सकें। इसलिए नामों की संख्या में या कई कई शहरों के जब नाम कोई भी श्रोता भेजते हैं तो उससे कार्यक्रम में क्या होता है कि दूसरे श्रोताओं को कई बार फोन इन में लोगों ने कहा भी है कि कुछ ही नाम आते हैं बार बार, तो इससे हम खुद बच सकते हैं अगर आप थोड़ा सा सीमित संख्या में और कार्यक्रम के दौरान एक आध बार ही फरमाइश व्हाट्सएप के जरिए भेजेंगे। और हम लोग का प्रयास होता है, आप देखते भी होंगे कि खतों के भी जो कार्यक्रम होते हैं या मेल के होते हैं वो हम अपने नियमित श्रोताओं का बहुत ख्याल रखते हैं, ढूंढ ढूंढ कर उनके नाम शामिल करते हैं।
नौ दिसंबर को इन्होंने लिखा है कि पत्र के लिए धन्यवाद कार्यक्रम हमने सुना जो हमें बेहद पसंद आता है।
पाण्डुरंग जी का पढ़ने का अंदाज और अरुण जी का जवाब देने का अंदाज बहुत अच्छा है। आप दोनों को बधाई।
तो हमारी ओर से भी बहुत बहुत बधाई आपको कि आप नियमित रूप से हमारे कार्यक्रमों से जुड़े हैं और ऐसी उम्मीद करते हैं कि आप इसी प्रकार से जुड़े रहेंगे और तमाम कार्यक्रमों में आपकी सहभागिता हमें प्रेरणा देती है। हम आपका बहुत बहुत स्वागत और शुक्रिया कह रहे हैं इस मेल के लिए।
मुबारकपुर ऊंची तकिया आजमगढ़ के दिलशाद हुसैन और फातिमा सोगरा का ये मेल है।
जी।
इन्होंने लिखा है कि 9 दिसंबर को जो अरुण जी ने फरमाइशी गीत एक्सप्रेस कार्यक्रम सुनवाया था, सभी गीत अच्छे थे, हमारी फरमाइश भी पूरी हुई, इसके लिए आपको बधाई। और पत्र के लिए धन्यवाद। कार्यक्रम प्रसारित करना सिर्फ समय को बर्बाद करना है।
जी।
कार्यक्रम न सुनने वाले आप रोज पत्र के लिए धन्यवाद का प्रसारण करेंगे तो भी बेकार है।
तो भी नहीं सुनेंगे।
मर्जी आपकी, हमारी राय है।
कि क्या राय ये है क्या कि ऐसा तो इन्होंने नहीं लिखा ना कि हफ्ते में एक बार हम लोग प्रसारित करें, क्योंकि ये देखिए पहले भी कई केंद्रों पर या vividh bharati के भी जब पत्रावली कार्यक्रम आप सुनते रहे होंगे तो वो भी हफ्ते में दो बार इन्हीं कारणों से कि कई एक हमारे जो श्रोता हैं वो रोजी रोजगार और कार्यालय में कार्यरत रहते हैं तो कोई शाम को नहीं उपलब्ध होता और कभी कोई दिन में नहीं रहता।
नहीं जी।
तो हर श्रोता कार्यक्रमों, क्योंकि ये एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें तमाम श्रोताओं की प्रतिक्रियाएं आती हैं या फिर हम भी कुछ नया परिवर्तन करते हैं, कुछ नए बदलाव लाते हैं, कोई नए कार्यक्रम होते हैं तो उसकी सूचना इस कार्यक्रम में देते हैं। तो इस कार्यक्रम की महत्ता थोड़ी सी अधिक इसी मायने में है कि आपसे सीधे सीधे हमारा आपसे वाबस्तगी होती है, आपसे बातचीत होती है, इसलिए इस कार्यक्रम को हम लोग दो बार कर रहे हैं तमाम श्रोताओं की मांग को ध्यान में रखते हुए।
इन्होंने आगे लिखा है कि 14 दिसंबर को बुधवार का दिन था और इस दिन आपके पत्र आपके गीत कार्यक्रम होना चाहिए था, जबकि फरमाइशी गीत एक्सप्रेस कार्यक्रम पेश किया गया।
जी। हम्म हम्म।
कार्यक्रम में क्या परिवर्तन हो गया है?
जी बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ है और कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा बहुत हम लोगों में भी विभ्रम की स्थिति कतिपय साथियों में रहती है या फिर हमारे यहाँ एक प्रोग्राम क्यू शीट होता है, उसमें कई बार अगर कुछ एक ऐसा हो सकता है, हालांकि हम लोग मिलाते हैं और ख्याल रखते हैं, लेकिन हो सकता है टाइपिंग में मिस्टेक हो और वो कार्यक्रम रह गया हो। और चूंकि ये प्रतिदिन कार्यक्रम है तो थोड़ा ऐसी गुंजाइश रहती है, लेकिन हम लोग फिर भी आपके इस बात पे आइंदा सतर्कता बरतेंगे, इस बात को आपको आश्वस्त करते हैं।
इन्होंने लिखा है कि आपके पत्र आपके गीत कार्यक्रम होता किस दिन है?
<laughs> जी जी जी।
ये बुधवार को होता है।
तो बुधवार को ये कार्यक्रम है और बुधवार को ढाई बजे से जो फरमाइशी गीत एक्सप्रेस है वो भोजपुरी फिल्मी गानों का है।
और व्हाट्सएप
लेकिन यही अवसर है कि श्रोताओं को ये भी बता दें पाण्डुरंग जी कि हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर श्रोता चौबीसों घंटे और सातों दिन अपने संदेश भेजते रहते हैं, जबकि हम लोग बार बार कहते हैं कि ये खत या मेल की तरह नहीं है, ये सिर्फ जब सजीव कार्यक्रम होता है और हम फिल्मों के नाम बताते हैं उसी वक्त उतनी ही अवधि में आपके संदेशों का हम उपयोग करते हैं, बाकी आपका वो परिश्रम जाया होता है।
जी।
तो और आप ख्याल रखें कि जब कार्यक्रम प्रसारित हो, फिल्मों के नाम बताए जाएं व्हाट्सएप वाले कार्यक्रम में, तभी आप फरमाइश भेजें।
अरुण जी, हम आपसे एक बात और कहना चाहेंगे कि जो चीज़ें फरमाइशी कार्यक्रम के लिए व्हाट्सएप या ईमेल पर भेजी जानी चाहिए वही आप भेजें, मर्यादाओं का ध्यान रखें, अनर्गल बातें बिल्कुल ना लिखें।
बिल्कुल। और बहुत सारे श्रोता जो है तखल्लुस रखते हैं और किसी को कोई दुकान प्रतिष्ठान का नाम लिखते हैं या फिर जैसे हम लोग आम बोलचाल में अगर कोई संबोधन का उपयोग करते हैं तो वो भी नाम श्रोता लिख देते हैं।
जी।
उसमें जैसे कि हम लोग में भी आप श्रोता महसूस करते होंगे कि तमाम तरह के लोग हैं, हमारे बहुत सारे साथी हैं और ये इंस्टेंट प्रोग्राम होता है, तो हमें जल्दी से जल्दी तमाम संदेशों को शामिल करना होता है।
जी।
तो ये संभव है कि कुछ आप अगर ऐसा लिखेंगे जो हम प्रसारित नहीं करना चाहते तो इस बात का आप ख्याल रखें। आप सभी श्रोता बहुत अरसे से केंद्रों से जुड़े हैं तो आप जानते होंगे कि हम क्या प्रसारित करते हैं। तो दुकान प्रतिष्ठान का नाम या कोई संबोधन अगर आप व्यक्तिगत किसी को कहना चाहते हैं तो उसे बिल्कुल आप न करें, वरना हमें ये करना होगा कि हम पूरे के पूरे उस नंबर के आए हुए संदेशों को शामिल नहीं करेंगे जो इस तरह के भ्रामक नाम हम तक पहुंचेंगे।
बिल्कुल, केवल जो फरमाइश से जुड़ी बात है जो वही लिखें, बिल्कुल, और अपने नाम लिखें।
बिल्कुल, आप फिल्म का नाम लिखें, गीत के बोल लिखें, जगह का नाम और अपना नाम साफ साफ लिखें, चार छह नाम लिखें। बहुत सारे श्रोता ये भी करते हैं, जैसे हमें भी लगता है श्रोता आपस में शिकायत भी करते हैं कि ये छद्म संदेश है, एक ही संदेश में डुमरांव से लेकर दिल्ली और बिल्कुल देश भर के कई कई शहरों के नाम होते हैं। तो ऐसे संदेश हमारे लिए भी मुश्किल पैदा करते हैं कि हम क्या करें, क्योंकि कुछ एक श्रोता कहते हैं कि ये संदेश सही नहीं है और नाम भी गलत है।
जी।
तो आप खुद इन बातों को अगर थोड़ा सा स्क्रूटनी कर लेंगे, स्क्रीनिंग कर लेंगे और गंभीरता से सोचेंगे तो कार्यक्रम और बेहतर हो पाएगा।
16 दिसंबर को आपके केंद्र से फरमाइशी गीत एक्सप्रेस शिखा ने पेश किया था, जो रोचक लगा, बधाई।
जी, तो शिखा जी तक आपकी बधाई आपके इस मेल के जरिए पहुंच रही। हम आपको बहुत बहुत शुक्रिया कह रहे हैं और उम्मीद करते हैं आज का ये दिन चुकी है तो हम श्रोताओं से ये आशा रखते हैं कि हमारी कई बातों पर वो गौर करेंगे। जिस तरह से वो जब तमाम बातें कहते हैं तो उसका हम ख्याल कार्यक्रमों में रखते हैं।
तो अरुण जी, अब श्रोताओं को ढेर सारी नववर्ष की बधाई देते हुए उनसे विदा लेते हैं, कहते हैं नमस्कार।
नमस्कार।